नमस्कार, यदि आपका भी ssc gd का exam 2023 में हुआ है तो आपके लिए एक अच्छी खबर आई है। और फाइनली जिस चीज़ का आप लोग वेट कर रहे थे वही हुआ है। हमने आपको पहले ही बता दिया था कि यदि आप लोग 40 से 50 के अंदर क्वेश्चन करते हैं तो भी आपका यहाँ पर ssc gd में सिलेक्शन होगा और वही हुआ है। चलिए जान लेते हैं क्या इन्फॉर्मेशन आई है। उससे पहले यदि आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि एसएससी के हेड ऑफिस से डायरेक्ट हमारा कांटेक्ट है, जो भी इन्फॉर्मेशन आती है मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो आप लोग यहाँ पर कांस्टेबल जीडी जो है इसको लेकर पेपर का कट आया है, इसको देख लीजिए। इसमें 64% से अधिक उपस्थिति रही, मान के चलते हैं 65% यहाँ पर एग्जाम में छात्र बैठे हैं अभी तक। तो यहाँ पर जहाँ छात्रों की संख्या छप्पन लाख थी, उसमें से सिर्फ उनतालीस लाख छात्रों ने ही पेपर दिया है। तो वहीं पर जहां बात चल रही थी 110 सीट पे केवल एक छात्र, सॉरी फ्रेंड्स, केवल एक सीट पे 110 छात्र बैठने वाले थे, वहीं पे अब यहाँ पर एक सीट पे छियासी छात्र रह गए हैं। तो पहले आपको जो कट ऑफ और सेफ स्कोर बताया जा रहा था 120 प्लस लाना होगा, 110 प्लस लाना होगा, अब इतना कट ऑफ आपका नहीं जाएगा, इतना सेफ स्कोर नहीं रहेगा, बल्कि इससे कम हो चुका है। यदि आप लोग 90 प्लस स्कोर करते हैं या 100 तक तो भी आपका यहाँ पर सिलेक्शन होगा। वो आपका जो है स्टेट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप किस स्टेट के हैं। जो बड़े-बड़े स्टेट हैं वहाँ का थोड़ा सा कट ऑफ जो है हाई रह सकता है, बाकी सभी का कम हो गया है।